हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, हमने आप सभी के लिए कक्षा नौ का science स्टार्ट किए हैं, जिसमें हम भौतिक विज्ञान का चैप्टर नंबर वन गति पढ़ रहे हैं। इसके पहले आप लोगों को पार्ट वन इसका अपलोड कर दिया गया है, जिसमें हमने विस्थापन, गति, गति के प्रकार, अदिश राशियाँ, सदिश राशियाँ क्या होती है, दूरी और विस्थापन, इतने पॉइंट अभी तक पार्ट वन में कवर किया जा चुका है। फ्रेंड्स, ये दूसरा पार्ट है, इसमें हम आपको बता दें कि क्या-क्या पढ़ना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहले से लिखे हैं कि आप इसमें पढ़ना है हमें कि एक समान गति क्या होता है, असमान गति क्या होता है, चाल क्या होता है और चाल के प्रकार पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सभी के लिए पहले से नोट्स बना के तैयार किए हैं, जिससे आप आसानी पूर्वक उसे देखें और समझें और उसे अपने कॉपी पे आसानी पूर्वक लिख के याद करें। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए हम पढ़ते हैं एक समान गति। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ नाम से ही पता चल रहा है कि एक समान गति क्या होता है। यदि कोई वस्तु समान समय में जब समान दूरी तय करता है तो उसे हम एक समान गति कहते हैं। ठीक है, देखिए इसके परिभाषा यहाँ पे लिखा है पहले से कि यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है तो एक समान गति कहलाती है। ठीक है फ्रेंड्स, सीधे क्या याद करना है कि एक समान दूरी जो तय करे उसे एक समान गति कहते हैं। उदाहरण के तौर पर जैसे आपको समझना है कि जब कोई बस एक घंटे में साठ किलोमीटर चलता है, ठीक है, और दूसरे घंटे में भी वही साठ ही किलोमीटर चले तो क्या कहलाता है आपका एक समान गति। कहने का मतलब है कि कोई बस है या ट्रेन है या कार है, यदि प्रथम घंटा में साठ किलोमीटर चलता है और दूसरे घंटे में भी साठ ही किलोमीटर चलता है, उसके जो डिस्टेंस, उसके दूरी में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, एक समान गति कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये समझ में आ गया होगा आपको। चलिए अब देखते हैं असमान गति। देखिए फ्रेंड्स, असमान गति जिसे हम नॉन यूनिफॉर्म motion भी कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, नाम से ही पता चल रहा है कि असमान यानी कि भिन्न भिन्न जब दूरियां तय की जाती है तो उसे असमान गति कहते हैं। यानी कि कोई वस्तु समान समय में असमान दूरियां तय करती है तो उसे असमान गति कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे आपको समझाए कि जैसे बस है, प्रथम घंटा में आपका अस्सी किलोमीटर चल रहा है, अगले घंटा में वो क्या कर रहा है कि सौ किलोमीटर चल रहा है, तो उसकी दूरी में क्या हो गई, भिन्नता आ गई, तो उसे हम क्या बोलेंगे, असमान गति। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके लिए लिखे हैं यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में असमान दूरी तय करती है तो असमान गति कहलाता है। उदाहरण के तौर पे जैसे बता रहे हैं कि देखिए कोई बस है, प्रथम घंटा में पचास किलोमीटर चलता है, और अगले घंटा में क्या करता है, सत्तर किलोमीटर चलता है, तो उसे असमान गति कहते हैं। तो फ्रेंड्स, एक समान गति असमान गति में आप अंतर समझ गए होंगे। एक समान गति का मतलब होता है कि जब कोई वस्तु समान दूरी तय करे तो उसे एक समान गति कहते हैं, और जब कोई वस्तु समान समय में भिन्न भिन्न दूरियां तय करता है तो उसे असमान गति कहते हैं। तो फ्रेंड्स, आप एक समान और असमान में अंतर समझ में आ गया होगा आपको कि एक समान गति क्या होता है और असमान गति क्या होता है। अब पढ़ते हैं फ्रेंड्स चाल, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं स्पीड। देखिए फ्रेंड्स, चाल का परिभाषा क्या होता है। चाल का परिभाषा होता है कि एकांक समय में तय की गई दूरी को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, चाल कहते हैं। यानी कि एकांक समय में जो दूरी तय किया जाता है उसे क्या बोला जाता है, चाल कहा जाता है। देखिए चाल बराबर फार्मूला आप सभी को पता होगा कि दूरी बटा के समय बोलिए या दूरी बटा के समय अंतराल, ठीक है, कोई अंतर नहीं है इसका। देखिए दूरी का मात्रक आपको पता होगा, इसके पहले वीडियो में बता चुके हैं दूरी का मात्रक क्या होता है। दूरी का मात्रक होता है मीटर और समय अंतराल अर्थात समय का मात्रक होता है सेकेंड। तो फ्रेंड्स, इसका जो मात्रक चाल का बनेगा आपका मीटर प्रति सेकेंड होता है। देखिए फ्रेंड्स, जो चाल होता है इसमें हमें किसी दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए यह एक अदिश राशि है, ठीक है, यह क्या है, एक अदिश राशि है। और चाल का जो मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड, अभी आपको ऊपर बताए हैं कि दूरी का मात्रक मीटर होता है, समय का अंतराल का मात्रक सेकंड होता है, यानी मीटर प्रति सेकंड होता है। चाल जो होता है फ्रेंड्स हमेशा क्या होता है, धनात्मक होता है, इसलिए कि इसमें हमेशा पॉजिटिव ही कैलकुलेट किया जाता है, धनात्मक ही मान होता है। यह कभी भी ऋणात्मक और शून्य नहीं हो सकता है। तो जितने पॉइंट फ्रेंड्स आपको यहाँ पे लिखे हैं उन सभी पॉइंट को आप अच्छे से नोट्स कीजिएगा और उसे याद करने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, चलिए चाल के प्रकार पढ़ते हैं। यहाँ पे देख ले, देख लीजिए फ्रेंड्स कि चाल कितने प्रकार के होते हैं। देखिए चाल के प्रकार, यानी चाल जो होता है आपका चार प्रकार का होता है। पहला होता है एक समान चाल, दूसरा होता है असमान चाल, तीसरा होता है औसत चाल और चौथा होता है तात्क्षणिक चाल। फ्रेंड्स, इनको हम एक एक करके देखते हैं कि एक समान चाल क्या होता है, असमान चाल क्या होता है, औसत चाल क्या होता है और तात्क्षणिक चाल क्या होता है। तो पहले देखते हैं एक समान चाल। देखिए फ्रेंड्स, ये नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि एक समान चाल मतलब क्या होता है, जिसमें क्या होता है, यदि कोई वस्तु समान समय में समान दूरियां तय करती हो तो एक समान चाल कहलाता है। यानी कि समान समय में समान दूरियां, देखिए फ्रेंड्स ये क्या है, समान दूरियां तय करती हो तो एक समान चाल कहलाता है। अभी आपको इसके पहले बताए थे एक समान गति, वही है एक समान चाल कि यदि कोई वस्तु समान समय में समान दूरियां तय करती है तो एक समान चाल कहलाती है।
चलिए अगले पॉइंट को देखते हैं, असमान चाल को। अगला पॉइंट है असमान चाल। देखिए फ्रेंड्स, असमान का मतलब क्या हुआ कि यदि कोई वस्तु समान समय में भिन्न भिन्न दूरियां तय करे, अर्थात असमान दूरियां तय करे, तो उसे क्या बोलते हैं, असमान चाल कहते हैं। ये दोनों परिभाषा जो है फ्रेंड्स आपके नाम से ही स्पष्ट हो जा-, हो जाता है कि एक समान चाल का मतलब होता है कि समान दूरियां तय करें, असमान का मतलब हो जाता है कि भिन्न भिन्न दूरी अर्थात असमान दूरियां तय करें, तो उसे असमान चाल कहते हैं। ठीक है, चलिए इसको देख लेते हैं क्या लिखा गया है यहाँ पे। यदि कोई वस्तु समान समय में असमान दूरी तय करती हो तो उसे हम क्या बोलते हैं, असमान चाल कहते हैं। ठीक है, औसत चाल देखते हैं फ्रेंड्स। औसत चाल का परिभाषा बहुत ज़्यादा सिंपल है। देखिए औसत चाल क्या होता है कि कुल चली गई दूरी बटा के कुल समय को क्या कहते हैं, औसत चाल कहते हैं, अर्थात एवरेज स्पीड कहते हैं। यानी कि इसको कैसे याद रखना है कि कुल चली गई दूरी, देखिए यहाँ पे इसका आपको फार्मूला है कि औसत चाल का होता है कि कुल दूरी बटा के कुल समय को क्या कहते हैं, औसत चाल कहते हैं। तो आपको पता चल गया होगा कि देखिए यहाँ पे आपका इसका डिफिनेशन भी लिखा है कि वस्तु द्वारा तय की गई कुल दूरी तथा कुल समय के अनुपात को औसत चाल कहते हैं। औसत चाल का आप यहाँ पे देख सकते हैं, है क्या परिभाषा, आप देख चुके हैं, इसका फार्मूला देख लीजिए, कुल दूरी बटा के कुल समय। फ्रेंड्स ये पहले से आपको इसलिए लिखा गया है यहाँ पे कि आप आसानी पूर्वक से देखेंगे और उसको नोट्स करके आप अपने कॉपी में आसानी पूर्वक से लिख सकते हैं और उसे याद कर सकते हैं, इसलिए इसका पहले से नोट्स बना के आप लोगों को प्रोवाइड किया जा रहा है। इसी तरह केमिस्ट्री और बायोलॉजी का भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखते हैं, समझते हैं कि औसत चाल जैसे क्या होता है। ये देखिए भिन्न भिन्न जैसे दूरियां हैं, डी वन दूरी, D two, D three, D dot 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 D N तक आपको भिन्न भिन्न दूरियां तय किया है। ठीक है, इसमें डी वन को तय करने में टी वन समय लगा, डी टू को तय करने में टी टू और डी थ्री को टी थ्री और डी एन को टी एन समय लगता है। तो औसत चाल अभी पढ़े हैं कि कुल दूरी बटा के, यहाँ देख भी सकते हैं औसत चाल का कुल दूरी बटा के कुल समय। यहाँ पे आप औसत चाल निकालेंगे कुल दूरी यानी कि D one plus D two plus D three, यानी कि कितना आपने दूरी तय किया सभी को जोड़ेंगे और टोटल कितना समय लगा है T one plus T two plus T three सभी को जोड़ के भाग देंगे। ठीक है, ये होता है आपका औसत चाल अर्थात एवरेज स्पीड। आपका अगला और लास्ट पॉइंट है, इसका प्रकार है जो चाल का प्रकार, इसका लास्ट पॉइंट है क्या है, तात्क्षणिक चाल। ठीक है, यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं इंस्टेंटेनियस स्पीड। देखिए इसका शब्द से ही आपको इसका परिभाषा मिल जाएगा। तात्क्षणिक मतलब होता है सूक्ष्म समय। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं कि अत्यंत सूक्ष्म समय अंतराल में, अत्यंत सूक्ष्म समय अंतराल में वस्तु द्वारा चली गई दूरी सूक्ष्म दूरी अर्थात तात्क्षणिक चाल कहलाती है। यानी कि सूक्ष्म समय अंतराल यानी सूक्ष्म समय में जो सूक्ष्म दूरी तय किया जाता है, सीधा सीधा इसको याद रखिएगा कि सूक्ष्म समय में जो सूक्ष्म दूरी तय किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, तात्क्षणिक चाल कहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका एक समान चाल, असमान चाल, फिर इसके बाद चाल पढ़े, चाल के प्रकार पढ़े। यहाँ पे आपका ये वीडियो समाप्त होता है। अगला वीडियो आपके लिए होगा वेग, वेग के प्रकार पढ़ेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार के वीडियो हमेशा हम आपको अपलोड करते रहेंगे। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार के वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.